नमस्कार दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक अपनी मौद्रिक नीति या मॉनेटरी पॉलिसी के माध्यम से विभिन्न उपायों को लागू करके देश में मुद्रा और ऋण की उपलब्धता पर नियंत्रण स्थापित करता है। इन्हीं उपायों में से दो उपाय हैं REPO RATE और REVERSE REPO RATE। इस वीडियो में मैं इन्हीं दो महत्वपूर्ण टर्म्स को समझाने की कोशिश करूँगा। रेपो का फुल फॉर्म है रीपर्चेजिंग ऑप्शन। दूसरे शब्दों में यह एक प्रकार से आरबीआई एवं बैंक के बीच का रीपर्चेज एग्रीमेंट है। इस एग्रीमेंट के द्वारा कोई बैंक अपना सिक्योरिटीज जैसे ट्रेजरी बिल आरबीआई को दे देता है और उसके बदले में आरबीआई से शॉर्ट टर्म लोन प्राप्त करता है। जब कोई बैंक आरबीआई से पैसा उधार लेता है तो उसके बदले में आरबीआई उस बैंक से ब्याज वसूल करता है। ब्याज के इसी दर को REPO RATE कहते हैं। दूसरी ओर जब बाजार में लिक्विडिटी अधिक हो जाती है, अर्थात बाजार में जरूरत से ज्यादा मनी अवेलेबल हो जाता है, तो आरबीआई सभी बैंकों में पड़े अधिक फंड को बोरो कर लेता है और इस प्रकार बाजार में फंड बैलेंस्ड हो जाता है। इस एक्टिविटी में जब आरबीआई बैंक से बोरो करता है तो इसके बदले में वह बैंक को इंटरेस्ट पे करता है। इंटरेस्ट के इसी रेट को REVERSE REPO RATE कहते हैं। इस प्रकार आरबीआई जो इंटरेस्ट बैंक को पे करता है उस दर को ही REVERSE REPO RATE कहा जाता है। इस स्लाइड के माध्यम से मैं यह बताने की कोशिश करूँगा कि REPO RATE बढ़ाने या घटाने का क्या प्रभाव होता है और मार्केट पर यह कैसे प्रभाव डालता है। मान लीजिए देश में इन्फ्लेशन की दर बढ़ी हुई है। जब देश में इन्फ्लेशन ज्यादा होता है तो सभी वस्तुओं की कीमत बढ़ जाती है और रुपए का वैल्यू घट जाता है। ऐसी परिस्थिति से निपटने के लिए आरबीआई को इंटरफेयर करना पड़ता है और इसके लिए आरबीआई REPO RATE में वृद्धि कर देता है। REPO RATE बढ़ने की स्थिति में जब बैंक आरबीआई से पैसा उधार लेने जाता है तो उसे उधार चुकाने के लिए ज्यादा ब्याज या दूसरे शब्दों में अधिक REPO RATE की दर से आरबीआई को भुगतान करना होगा।
स्पष्ट है, बढ़ा हुआ REPO RATE मतलब बैंक को नुकसान। इस नुकसान की भरपाई के लिए बैंक अपने इंटरेस्ट रेट को बढ़ा देता है। अब इस बढ़े हुए इंटरेस्ट रेट पर आम पब्लिक बैंक से पहले की तुलना में कम मात्रा में लोन लेगा। जब बैंक से कम मात्रा में लोग लोन लोन लेंगे तो बाजार में मुद्रा की कमी हो जाएगी और लोग बाजार में खरीदारी कम करेंगे। इसका परिणाम यह होगा कि बाजार में वस्तुओं की कीमत कम हो जाएगी। वस्तुओं की कीमत कम होते ही रुपए का वैल्यू पुनः बढ़ जाएगा और इस प्रकार इन्फ्लेशन दर में कमी आ जाएगी। अब इस स्लाइड में मैं Reverse REPO RATE के बढ़ने या घटने का बाजार पर पड़ने वाले प्रभाव की बात करूँगा। फिर से मान लेते हैं कि देश में इन्फ्लेशन की दर बढ़ी हुई है। इस स्थिति पर काबू पाने के लिए आरबीआई Reverse REPO RATE को बढ़ा देता है। Reverse REPO RATE बढ़ाने का तात्पर्य यह हुआ कि यदि बैंक से आरबीआई आरबीआई पैसा उधार लेता है तो बदले में आरबीआई बैंक को बढ़े हुए दर पर ब्याज या Reverse REPO RATE देगा। चूँकि बढ़ा हुआ Reverse REPO RATE बैंक के लिए फायदेमंद है तो बैंक अपना पैसा आरबीआई को लोन देने के लिए तैयार हो जाएगा। इस प्रकार बैंक के पास मुद्रा की कमी हो जाएगी। मुद्रा की इस कमी के कारण बैंक लोगों को पहले की तुलना में कम मात्रा में लोन देगी। इसका परिणाम यह होगा कि लोगों के पास कैश क्रंच की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी और इसलिए बाजार में वस्तुओं की कीमत भी कम हो जाएगी। वस्तुओं की कम कीमत मतलब मुद्रा का वैल्यू अधिक होना और ऐसी स्थिति में इन्फ्लेशन भी कम हो जाएगा। इस प्रकार हमने देखा कि REPO RATE और Reverse REPO RATE कैसे हमारे बाजार को प्रभावित करता है। आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार की अन्य जानकारी को प्राप्त करने के लिए कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। आपके कमेंट्स एवं सुझाव का हमें इंतजार रहेगा। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।